हेलो एवरीवन, ReenaKitchen में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सभी? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज हम आपके साथ में ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे ना कि झटपट आप बना के खा सकते हो। अगर आपको कुछ चटपटा कुछ खाने का मन करेगा तो। डोसा तो आप लोगों ने बहुत तरीके के खाए होगा, पर ये डोसा की जो रेसिपी है ना बहुत ही अलग है। तो इसके लिए आप लोग पूरा वीडियो देखें, बीच में बिल्कुल स्किप ना करें। तो हमने क्या किए थे, हमको मन कर दिया डोसा खाने को और काफ़ी ठंड पड़ रही है और ठंड में तो बिल्कुल बाहर जाने का मन नहीं कर रहा है क्योंकि बाहर से कुछ मंगा के खाएँ। तो बस हमने क्या किया थे, रात को काले चने हमने भिगोए थे घुगनी बनाने के लिए। तो बस इस तरीके से चना बच गई थी, तो बस हम क्या सोचे कि चलो इसका डोसा बनाते हैं। तो बस इस तरीके से हमने डाले हैं एक कप लगभग हमारी जो चना है वो है, देख सकते हैं काले वाली जो चना है हमारी। तो बस इस तरीके से एक कप हमने डाल दिए हैं जार के अंदर। ध्यान रहे कि कभी भी बनाए तो एक नपना बना ले। अगर कटोरी से अगर चना डालते हैं तो कटोरी से ही आप उसमें सब चीज़ ऐड करिएगा। तो जैसे कि सूजी हमने ऐड की है इसमें एक कप, तो मेरी चना भी थी काले वाली एक कप। तो इसी तरीके से आप एक नपना बना लें। फिर उसके बाद सूजी ऐड करने के बाद इसमें हम साबुत जीरा ऐड करेंगे छोटे चम्मच से एक चम्मच। काली मिर्च हमने इसमें ऐड कर दिए हैं छोटे चम्मच से एक चम्मच। फिर हमने इसमें ऐड किए हैं धनिया पत्ता, दो हरी मिर्च, साथ में इसमें हम ऐड करेंगे अदरक का टुकड़ा। बस इस तरीके से डालने के बाद इसमें बारी आती है अब दही ऐड करने की, खट्टापन लाने के लिए। तो बस इसलिए हमने डाल दिए इसमें दही। दही में थोड़ा सा गाढ़ी थी तो बिल्कुल ग्राइंड नहीं हो पाता, इसलिए हम थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद इसको में टेस्ट के अनुसार हम नमक ऐड करेंगे। तो बस इसमें हम नमक डाल दिए टेस्ट के अनुसार। सारी चीज़ की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रखिए, अगर आपकी जितनी काले वाली चना है उस हिसाब से। तो बस इस तरीके से हमने ढक्कन लगा के अब इसको पेस्ट तैयार करेंगे। तो बस ग्राइंड करके हमने इस तरीके से पेस्ट तैयार कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। तो बस इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे और इसको साइड में करेंगे और इसके लिए बहुत ही मज़ेदार हम चटनी बनाएंगे। देख सकते हैं ना हमारी पैटर्न कैसा है डोसे की, बस ऐसे ही चाहिए हमको पैटर्न। अब इसको हम साइड में रखते हैं और चटनी बना देते हैं। आज हम बनाएंगे डोसा के साथ में खाने के लिए चना दाल की चटनी, जो कि झटपट बन के तैयार हो जाती है। तो हमने ले ली है दो चम्मच चना दाल। फिर हमने गैस पे चढ़ा दिए हैं पैन, उसमें हम डाल देंगे तेल। तेल थोड़ा सा जब गर्म हो जाए फिर उसमें हम डाल देंगे हींग। तो बस इस तरीके से छोटे चम्मच आधे चम्मच हम लगभग इसमें हींग ऐड किए हैं। एक चम्मच हमने इसमें उड़द की दाल डाले हैं, जिसको कि धोई भी बोलते हैं। तो बस इस तरीके से उड़द की दाल डालेंगे। फिर इसमें दो सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे और बस इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा हम चला देंगे इस तरीके से। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस डोसे को और इस चटनी को, काफ़ी अच्छे लगेंगे। और झटपट बना के कुछ टेस्टी टेस्टी सा खाने का मन करेगा ना तो बस ट्राई कर सकते हो। और जल्दी में बनाना हो तो आप गर्म पानी में चने को डाल दीजिए, एक दो घंटे में भी चने अच्छे तरीके से फूल जाते हैं। तो बस फटाक से आप डोसा बना सकते हो। तो बस इस तरीके से थोड़ा सा भुनने के बाद इसमें चना दाल हमने डाल के उसको भी इस तरीके से रोस्ट कर लिए हैं। देख सकते हैं कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, ब्राउन कलर में आ गया चना दाल। तो बस इसमें हम थोड़ा सा करी पत्ता ऐड किए हैं और थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर, चटनी में बहुत ही अच्छे कलर आएंगे इससे। तो बस डालने के बाद अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे।
मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करेंगे लहसुन। तो हमने दो तीन कलियाँ जो लहसुन को इस तरीके से बीच बीच से काट लिए थे। लहसुन हम स्टार्टिंग में इसलिए नहीं डाले थे कि लहसुन जो जल जाएँगे तो फिर चटनी में अच्छी फ्लेवर नहीं आएँगी। तो इस चीज़ का ध्यान रहे, चटनी बनाए तो लास्ट में थोड़ा देर पहले इसमें हम लहसुन ऐड करेंगे और फिर जब थोड़ा सा चना दाल वगैरह ठंडा हो जाए तो फिर इसको जार के अंदर डालेंगे। और इसको टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम डाल दिए दो बड़े चम्मच नारियल का बुरादा। फिर हमने लिए इमली का पानी। तो हमने क्या किए थे, इमली जो होती है ना उसको फुला दिए थे थोड़ा देर के लिए। बस फुलाने के बाद उसमें से रस रेसा वगैरह बीज छान लिए थे इस तरीके से और फिर इसमें ऐड कर दिए। फिर इसमें हम डाल दिए हैं पानी, साथ में टेस्ट के अनुसार नमक। और डालने के बाद इसको ग्राइंड करके इस तरीके से पेस्ट तैयार करेंगे। देख सकते हैं कितना बारीक पेस्ट तैयार हुआ है चने दाल की। तो बस इसको बाउल में अब ट्रांसफ़र करेंगे इस तरीके से। थोड़ा सा गाढ़ी थी तो हमने इसमें पानी थोड़ा सा मिक्स करके इस तरीके से चटनी को तैयार किए हैं। अब इसको बारी आती है ऊपर से तड़का देने की। तो बस इसके लिए हम चढ़ाए हैं गैस पे तड़का पैन, उसमें हम डाल दिए हैं तेल और राई। तो राई जब थोड़ा सा चटकने लगे फिर इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो बस जब राई चटक जाए तो इसमें हम जीरा ऐड कर देंगे इस तरीके से। बार बार बोल रही हूँ, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को, काफ़ी पसंद आएँगे आपको भी, आपके घर वाले को भी, और जो भी खाएँगे वो आपको तारीफ़ करते नहीं थकेंगे आपकी। तो बस इस तरीके से हम दो इसमें सूखी लाल मिर्च डाल दिए हैं और एक चम्मच हम इसमें उड़द की दाल डाले हैं और करी पत्ता डाल दिए हैं। तो इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से चलाते हुए हम सारी चीज़ों को भून लेंगे। देख सकते हैं कितने अच्छे कलर आ रहे हैं, खुशबू भी बहुत काफ़ी अच्छी आ रही थी इनसे। तो बस अब इस डालेंगे, बस इसके अंदर अब हम डालेंगे चने दाल की चटनी के ऊपर। देख सकते हैं ना कितने गजब की दिख रहे हैं और टेस्टी भी काफ़ी थे। तो इस तरीके से चने दाल की जो चटनी है वो भी बन के तैयार है। अब चलते हैं डोसा बनाने की तरफ। तो बस हम तवा चढ़ा दिए हैं गैस पे। बस थोड़ा सा तवा गर्म हो जाए फिर इसमें हम थोड़ा सा क्या करेंगे ना, पानी का छींटा डालेंगे और इस तरीके से कपड़ा लेंगे, कॉटन कपड़ा, और इस तरीके से हम पोंछ देंगे तवे को। अब बस एक करछी उठाएँगे पैटर्न और बस अपने हल्के हाथों से इस तरीके से फैलाएँगे। जैसे हम लोग डोसा फैलाते हैं ना, सेम प्रोसेस इसमें भी रहेगा उसी तरीके से। बस इस तरीके से हल्के हाथों से फैलाएँगे, बहुत आसानी से फैल जा रहा था, बिल्कुल दिक्कत नहीं होगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीके से। तो बस देख सकते हैं डोसा का पैटर्न एकदम अच्छे तरीके से फैल चुका है। ऊपर से जब थोड़ा सा ड्राई हो जाए यानी सूख जाए, ऊपर से देख सकते हैं, सूखने के बाद इसमें हम थोड़ा सा तेल ऐड कर देंगे इस तरीके से कि अच्छे तरीके से जो डोसा है हमारे एकदम क्रिस्पी बन के तैयार होंगे चने का। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आती है अगर आज की हमारी, तो लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा कि आप लोगों को कैसी लगी ये रेसिपी और आप हमें कहाँ से देख रहे हैं। हम भी तो जाने कि आप लोग कहाँ कहाँ से हमें देख रहे हैं। आप लोग का इतना प्यारा दे, प्यार देने के लिए दिल से धन्यवाद, बहुत अच्छे लगते हैं हमारे। तो बस देख सकते हैं इस तरीके से जो क्रिस्पी डोसा हमारे एकदम सूजी का एकदम बन के तैयार है। बस आप सर्व करने के लिए एकदम रेडी है ये डोसा।
बहुत काफ़ी अच्छे दिख भी रहे थे, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस डोसे को और फिर बना के फिर आप हमें कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी ये रेसिपी आप लोगों को। तो इस तरीके से जो देख सकते हैं ना, डोसा चटनी के साथ बहुत काफ़ी अच्छे लग रहे थे। अगर आप लोगों को भी ये पसंद आए।